Next topic is sign of logarithmic term. अच्छा, अगर कुछ ऐसा लिखा log b to the base a, ये क्या होता है? It's a number, ये एक नंबर है, है ना, पहले भी बताया था स्टार्टिंग में ही चैप्टर के। अब इसका साइन देखना चाहते हैं, साइन से मतलब है पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव है, वो तो डिपेंड करता है कि बेस कैसी है, है ना। बेस अगर वन से बड़ी है, ग्राफिकली चेक करेंगे, अगर बेस वन से बड़ा है तो ग्राफ ऐसा होता है, बेस अगर वन, जीरो से वन के बीच में तो ग्राफ ऐसा होता है, ठीक है। ग्राफ पता है ना इसका, तो बट उससे पहले इधर देखो, note one, logarithmic term will be positive if base and argument, if base and argument lies on the same side of unity. या तो दोनों वन के राइट साइड पर हो, जैसे यहाँ पर वन है, या तो बेस एंड आर्गूमेंट दोनों यहाँ पर हो, अगर ऐसा है तो पॉजिटिव होगा ये नंबर, या फिर दोनों बेस एंड आर्गूमेंट यहाँ हो, ठीक है। या तो दोनों लेफ्ट पर हो वन के, या फिर दोनों राइट पर हो। अगर ऐसा है then logarithmic term will be positive, ठीक है। बाकी ऐसी रटने वाली कोई बात नहीं है, हम तो ग्राफिकली देखेंगे इसको, ठीक है। जैसे यहाँ पर अगर मैं बात करूँ log five to the base two, दोनों ही वन से बड़े हैं, है ना, तो पॉजिटिव हो जाएगा। L N three, L N में बेस होता है आपका ई, ई की वैल्यू होती है टू पॉइंट समथिंग अप्रॉक्सीमेटली, है ना, तो दोनों ही यहाँ पर वन से बड़े हैं, आर्गूमेंट भी और बेस भी, तो हम देखते ही बता सकते हैं पॉजिटिव है। यहाँ पर थ्री बाय फाइव है, जीरो से वन के बीच का नंबर है और सेवन वन से बड़ा है, तो अपोजिट साइड पे आ गए तो ये नेगेटिव हो जाएगा। यहाँ पर दोनों ही वन से बड़े हैं, सेवन बेस भी एंड आर्गूमेंट भी, है ना। बेस कितना है सेवन, आर्गूमेंट कितना है वन पॉइंट सेवन, वन के राइट पर ही आएगा तो ये पॉजिटिव हो गया। यहाँ पर बेस कितना है थ्री, वन से बड़ा है and e over pi, e over pi आपका वन से छोटा नंबर है, ठीक है, तो इसका मतलब दोनों अपोजिट साइड पर है, तो हम देखते ही बता सकते हैं। यहाँ पर तो हम जो साइन है देख कर ही बता सकते हैं, ठीक है। नोट टू, मान लिया कि log a to the base b एक नंबर है, let's say t, this is equals to t, ठीक है। तो यहाँ पर अगर बेस आपका कुछ ऐसा है, बेस मान लो कि वन से बड़ा है, बी वन के वन से बड़ा लिखा है ना मैं यहाँ पर, बेस अगर वन से बड़ा है तो ग्राफ कैसा बनेगा, ग्राफ आपका कुछ ऐसा बनेगा like this, this point is one zero. मान लो कि ये बेस है, बी हमने यहाँ ले लिया और आर्गूमेंट कहीं आगे ले रहे हैं, तो इसके क्रॉसपॉन्डिंग जो वैल्यू आएगी यहाँ पर ये कितनी हो जाएगी आपकी वन, है ना। इसका क्या मतलब है, एक्स इक्वल्स टू बी रख रहे हैं, आर्गूमेंट यहाँ पर हम बी ले रहे हैं, ठीक है। तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी भाई, log b b, of course this is equals to one, तो यहाँ पर हमने वैल्यू रखी है वन, ठीक है। इसको रब कर देते हैं। नाउ अब आप इधर देखो, ये दिखाई दे रहा है, ये हमने कैसे लिखा है, अगर देखो अगर आर्गूमेंट आपका जीरो से वन के बीच में, आर्गूमेंट जीरो से वन के बीच में, ठीक, तो ग्राफ कहाँ आ रहा है आपका, एक्स एक्सिस के नीचे ही है ग्राफ तो हमेशा, है ना। तो इसका मतलब जो आउटकम आएगा डेट is negative, ठीक है। अगर आपने जो इनपुट रखा है, जो आर्गूमेंट है वो वन से बी के बीच में है, वन से बी के बीच में है, यानी वन से बी के बीच में यहाँ तक, तो ग्राफ कहाँ तक है आपका, वन से बी के बीच में ग्राफ आपका इतना आएगा, यानी कि जो आउटपुट है वो जीरो से वन के बीच में है, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गई। जब आपने आर्गूमेंट बी से बड़ा रखा, जब आर्गूमेंट बी से बड़ा रखा, जैसे ए यहाँ पर बी से बड़ा है, तो ग्राफ आपका वन के ऊपर चला गया, है ना। तो यहाँ पर जो टी है that is greater than one, समझ में आ गया। तो ग्राफिकली ही सारा कुछ हमने एनालाइज किया है, अपनी मर्जी से कुछ नहीं लिखा है। I hope it is clear, समझ में आ गया। तो इसको हटा देते हैं, थोड़ी सी जगह बना लेते हैं। सो लाइक दिस, यहाँ पर हमें पता है लॉग थ्री थ्री, जैसे बेस थ्री है तो लॉग थ्री थ्री तो वन हो जाएगा, अगर आर्गूमेंट थ्री से बड़ा हुआ ऑफकोर्स ग्राफ वन से ऊपर चला जाएगा। So this is positive and greater than one. यहाँ पर बेस हमने लिया है सेवन, है ना, तो सेवन लॉग सेवन सेवन तो वन होगा, फाइव तो क्या है सेवन से छोटा है, ठीक है, पॉजिटिव तो रहेगा क्योंकि दोनों ही नंबर वन के राइट साइड पर है, लेकिन लेस देन वन रहेगा outcome. I hope it is clear.
Similarly same logic, if I say यहाँ पर हमने बेस लिया है जीरो से वन के बीच में, जीरो से वन के बीच में, तो आपकी बार ग्राफ कैसा रहेगा जीरो से वन के बीच में? इस बार ऐसा डिक्रीजिंग ग्राफ होगा लाइक this, ठीक है। This point is one zero, समझ में आ गया। तो यहाँ पर अगर बेस आपका जीरो से वन के बीच में, जीरो से वन के बीच में एंड आर्गूमेंट वन से बड़ा ले लेते हैं यहाँ पर, तो ये वाली जो वैल्यू होगी बी के क्रॉसपॉन्डिंग ये कितनी आएगी, वन, ठीक है। तो जीरो से बी के बीच में जो आउटकम है, जीरो से बी के बीच में, यहाँ पर जीरो से इतना वाला पार्ट, ये वाला जीरो से बी के बीच में ग्राफ कहाँ दिखाई दे रहा है आपको, वन के ऊपर, वन से ऊपर है, तो यानी कि जो आउटकम है that is greater than one, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गई। अब बी से वन के बीच में, बी से वन के बीच में, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है, इतना ग्राफ कहाँ दिखाई दे रहा है आपको, जीरो से वन के बीच में इतना ग्राफ है, ये वाला पोर्शन, ठीक है। तो जीरो से वन के बीच में, ये चीज़ समझ में आ गई। नाउ जब आप वन से आगे चले, आर्गूमेंट अगर वन से बड़ा हो गया, जैसे सपोज यहाँ पर, ठीक है, तो अब ग्राफ कौन सा वाला हो गया आपका, ग्राफ आपका ये वाला हो जाएगा इतना, that is अब की बार नेगेटिव हो गया, जीरो से नीचे है ग्राफ, तो इस बार t less than zero, got it, समझ में आ गया भाई। तो इस तरह से हम साइन चेक कर सकते हैं। I hope it is clear. तो अगर मैं बोलूँ भाई इसका साइन बताओ, लॉग वन बाय थ्री आ बेस है यहाँ पर, log seven to the base one by three, इसका साइन बताओ पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो वन बाय थ्री यहाँ पर हमने क्या करना है, ग्राफ बना लो आप। तो बेस क्या है यहाँ पर, जीरो से वन के बीच में, यानी कि ऐसा ग्राफ बनेगा डिक्रीजिंग, है ना। वन बाई थ्री यहाँ कहीं आएगा, सेवन वन से बड़ा नंबर है, है ना, तो यानी कि नेगेटिव रहेगा ऑफकोर्स। सेवन पे आउटकम क्या है, नहीं ग्राफ नीचे जा रहा है, नेगेटिव है। I hope it is clear, समझ में आ गया। एंड ऑफकोर्स वन से तो छोटा ही रहेगा नंबर। तो इस तरह से बेटा हम साइन चेक कर सकते हैं किसी भी लॉगरिथमिक टर्म का। चलिए आगे चलते हैं, अब बात करते हैं characteristic एंड Mantissa की। Characteristic एंड Mantissa, Log a to the base b, ये क्या है, एक नंबर है, ठीक है। एंड दुनिया का कोई भी नंबर है उसको हम कैसे लिखते हैं, integral part plus fractional part, ठीक है। कोई भी नंबर है that can be written as sum of integral part and fractional part, ठीक है। इंटीग्रल पार्ट को कैसे, मतलब लाइक इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं बॉक्स एक्स, और फ्रैक्शनल पार्ट को ऐसे करली ब्रैकेट। तो वही लिखा है यहाँ पर, any number is equals to integral part plus fractional part. And integral part क्या होता है, फ्रैक्शनल पार्ट क्या होता है, ये अब बेसिक मैथमेटिक्स के लेक्चर्स में बता चुके हैं, ठीक है। फिर भी एक बार बहुत जल्दी, जैसे अगर मैंने लिखा बॉक्स सेवन, ठीक है, बॉक्स सेवन मतलब वैल्यू सेवन रहेगी, box minus two, minus two रहेगी, box minus two point five, minus two point five आपका minus two and minus three के बीच का नंबर है, है ना, यहाँ पे कहीं होगा। तो हमने इसके लेफ्ट पर चलना शुरू करा, तो पहला इंटीजर कौन सा मिला हमें, माइनस थ्री, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी माइनस थ्री, ठीक है भाई। सो बॉक्स एक्स की जो वैल्यू होती है, एक तो इंटीजर होती है, just left on number line of जो भी आपको यहाँ पे नंबर दिया होता है अंदर। Three point seven, three point seven ये थ्री से फोर के बीच का नंबर है, यहाँ कहीं होगा लेट से। इसके लेफ्ट पर चलना शुरू कर दो, पहला इंटीजर कौन सा मिला, थ्री, सो इसकी वैल्यू हो गई थ्री, ठीक है। तो ज़्यादा डिस्कस करना है इसको डीपली तो बेसिक मैथमेटिक्स के लेक्चर्स में जाओ, वहाँ आपको मिल जाएगा। And fractional part, fractional part minus nine, minus nine का फ्रैक्शनल पार्ट है ही नहीं यहाँ पर, इंटीजर का तो कोई फ्रैक्शनल पार्ट होता ही नहीं, सो जीरो। थ्री पॉइंट सेवन में फ्रैक्शनल पार्ट क्या है, zero point seven. Minus three point seven में फ्रैक्शनल पार्ट क्या है, अगर यहाँ पर आपने बोला जीरो पॉइंट सेवन तो गलत है, ठीक है। आप तो इसको ऐसे लिखो भाई, this is what like box x minus fractional part, ठीक। नहीं, अभी हमने क्या बोला था कि कोई भी जो नंबर है उसको हम ऐसे लिख सकते हैं box x plus fractional part. So fractional part के लिए हम क्या करेंगे, एक्स माइनस बॉक्स एक्स, तो एक्स में से बॉक्स एक्स माइनस करना है। यहाँ पर एक्स का काम कौन कर रहा है, माइनस थ्री पॉइंट सेवन, तो minus three point seven minus box minus three point seven, तो minus three point seven box की वैल्यू कितनी हो जाएगी, of course minus four, so minus minus ये प्लस हो गया। अब देख लो कितना आ गया, जीरो पॉइंट थ्री इतना आ जाएगा। गॉट it भाई। अगर कुछ ऐसा लिखा है ना माइनस थ्री पॉइंट सेवन, तो इसका तो मतलब यह है कि फ्रैक्शनल पार्ट भी नेगेटिव है, इसका ये मतलब है। लेकिन फ्रैक्शनल पार्ट तो कभी नेगेटिव होता ही नहीं है, फ्रैक्शनल पार्ट हमेशा ही पॉजिटिव होता है। तो इसमें हम क्या करेंगे, इसका ये मतलब हो गया आपका Minus zero point seven. अगर माइनस थ्री पॉइंट सेवन लिखा है it means minus three minus point seven. तो हमने क्या किया, माइनस वन प्लस वन कर दिया, ठीक है। So minus three and minus one ये कितना हो गया, minus four, and point minus point seven plus one ये कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट थ्री, ठीक है। तो अब आप देखो कि फ्रैक्शनल पार्ट क्या है, this is zero point three, तो ऐसे भी निकाल सकते हैं। गॉट it, I hope समझ में आ गया। इसको रब कर देते हैं, बाकी ये तो है ही, सिंपल है। नाउ जैसे हमने बोला भाई log a to the base क्या है, एक नंबर है, मान लिया कि this is equal to t। फिर हमने बोला कोई भी नंबर है that can be written as a sum of, as a sum of integral part plus fractional part. So integral part of t plus fractional part of t. तो जो इंटीग्रल पार्ट होता है उसको हम बोलते हैं characteristic, this is always integer, ठीक है। And fractional part is called mantissa, and fractional part is never negative. इसका मतलब Mantissa कभी नेगेटिव नहीं हो सकता। समझ में आ रहा है? यानी कि जो लॉग हमने बोला लॉग एक नंबर है, ठीक, यानी कि लॉग जो एक नंबर है वो कैसे लिखा जाएगा, Characteristic प्लस Mantissa, उसमें दो पार्ट होंगे, ठीक है, Mantissa फ्रैक्शनल पार्ट, यानी कि कुछ ऐसा, यहाँ पर तो एक इंटीग्रल पार्ट आ जाएगा एंड यहाँ पर पॉइंट के बाद समथिंग, ये स्ट्रक्चर रहेगा इसका, ठीक है। लाइक अगर मैं इसकी बात करूँ log four to the base two, by property पहले तो हम कर लेते हैं, फोर को लिख लिया टू स्क्वायर, टू आगे आ गया, ये आ जाएगा आपका टू। तो यहाँ पर Characteristic है टू और Mantissa है ही नहीं, Mantissa क्या हो जाएगा यहाँ पर जीरो, ठीक। इधर log two hundred to the base ten, तो टू हंड्रेड को हमने लिख लिया hundred into two, that is two into ten square, then by property this is log two plus log ten square, base ten चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ से टू आगे आ जाएगा, यहाँ से तो आपका बचेगा टू, ठीक है। फिर यहाँ पर log two to the base ten, इसके लिए हमारे पास लॉग टेबल होता है, अभी सिखाऊंगा कैसे देखते हैं वैल्यू। लॉग टेबल में जाएंगे और लॉग टू की वैल्यू देखेंगे। लॉग टू की वैल्यू होती है zero point three zero one zero, इसको वैसे भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। Log two is equals to point three zero one zero, तो point three zero one zero plus two कर लो, ये आ जाएगा आपका two point three zero one zero. तो यहाँ पर इंटीग्रल पार्ट क्या है टू, तो वो हो गया आपका Characteristic, ठीक है। So characteristic is what two.
एंड डेसिमल पार्ट क्या है, यानी कि कितना हो गया ये zero point three zero one zero, this is called mantissa. तो ये होगा आपका Mantissa. I hope clear है। नाउ अगर कुछ ऐसा लिखा है भाई log eighty one to the base three, eighty one को लिख सकते हैं थ्री की पावर फोर, फोर आगे आ गया, ये बचेगा फोर, ठीक है। फिर हमने लिया two forty three base three, तो यहाँ पर थ्री की पावर फाइव लिखा जाएगा, ये फाइव आगे आ जाएगा, that is five. यानी कि हम ये कह सकते हैं कोई भी नंबर है eighty one and two forty three के बीच में, any number between eighty one and two forty three, उसका अगर आप लॉग लोगे विद बेस थ्री, लॉग लोगे विद बेस थ्री, वो हमेशा ही कैसा नंबर आएगा, फोर से फाइव के बीच का नंबर आएगा, that is four point something something, कुछ ऐसा आएगा, ठीक है। तो अगर हम मान लिया कि मुझे इसका लॉग निकालना है, log one twenty to the base three, ठीक, तो ये कैसा नंबर आएगा, four point something something type का नंबर आ जाएगा। यानी कि इसकी Characteristic हम बता सकते हैं कितनी रहेगी, फोर, ठीक है। तो लॉग अगर वन ट्वेंटी निकालना है तो यहाँ से मुझे इतना तो पता ही है कि Characteristic इसकी फोर रहेगी। Mantissa पार्ट क्या आएगा वो तो पता नहीं, वो तो लॉग टेबल देख के निकालना पड़ेगा। I hope it is clear. तो 81 से 243 के बीच में कोई भी नंबर है, उसका आप अगर लॉग लेते हो उसकी Characteristic हमेशा ही फोर रहेगी। Got it. Now number of integers having characteristic four, ऐसे कितने इंटीजर्स हैं जिनकी Characteristic फोर रहेगी। हमने बोला कि 81 से 243 के बीच में जितने भी इंटीजर्स होंगे उन सब की Characteristic फोर होगी। तो कितने इंटीजर्स हो जाएंगे इन दोनों के बीच में? मान लो कि दो नंबर है ए एंड बी और हमें इन दोनों के बीच में इंटीजर्स निकालने हैं, वो ऐसे निकाले जाते हैं, B minus A minus one, ठीक है, याद रखना इसको, नोट कर लो। तो दो नंबर है हमारे पास 81 एंड 243, सो 243 माइनस 81 माइनस वन तो 61, तो 61 इंटीजर हो जाएंगे जिनकी Characteristic कितनी हो जाएगी आपकी फोर, ठीक है। समझ में आ गया भाई? भाई ये माइनस वन किस लिए किया? अब जैसे यहाँ पर आपने ये कर लिया two forty three minus eighty one, है ना, तो यहाँ पर जो ये आया था आपका थ्री की पावर फोर, है ना, इसकी भी तो Characteristic फोर ही है, ये एक्स्ट्रा काउंट हो गया।
तो ये भी हटेगा यहाँ से। इसके बीच वाले चाहिए ना हमें तो। क्या पूछा है? इंटीजर्स बीटवीन बीटवीन तो यहाँ पर ये भी काउंट हो गया था। तो इसके लिए हमने माइनस वन और कर दिया। समझ में आ गया कि ये कैसे बन गया फॉर्मूला बीटवीन अगर पूछा जा रहा है तो इसके बीच में बात हो रही है, इसका मतलब कि ये एंड वाले इंक्लूड नहीं होने चाहिए। तो इसकी भी Characteristic फोर है है ना? तो ये भी इंक्लूड हो गया तो इसको हमने हटा दिया यहाँ से। अच्छा now note in general number of integers having characteristic as alpha जिनकी Characteristic अल्फ़ा होगी when base of log is beta will be तो ये फॉर्मूला बनाया यहाँ पर। Beta to the power alpha plus one minus beta to the power alpha minus one plus one ठीक है, इतनी हो जाएगी। That is ये वन वन कैंसिल हो जाएगा आपका। यहाँ पर आप beta to the power alpha common ले सकते हो। Beta to the power alpha into beta minus one तो याद रखना इसको मेमोराइज इसको याद रखे हुए आप लोग। ठीक है? कैसे आ गया? लाइक this इधर देखो। नंबर ऑफ़ इंटीजर्स बताने हैं हैविंग Characteristic एज अल्फ़ा जैसे यहाँ पर अल्फ़ा का काम कौन कर रहा था इस वाले क्वेश्चन में? अल्फ़ा का काम फोर कर रहा था। ठीक है? और बीटा का काम कौन कर रहा है यहाँ पर? यहाँ पर अल्फ़ा का काम कर रहा है फोर और बीटा का काम कौन कर रहा है यहाँ पर? थ्री। ठीक है? फिर हमने फॉर्मूला क्या बनाया? बीटा टू the power यानी three to the power alpha plus one यानी three to the power five हो गया, यानी कि टू फोर्टी थ्री आ गया। ठीक है? Then beta to the power alpha यानी कि three to the power four यानी एट्टी वन आ गया। फिर minus one minus one minus one ये तो सिर्फ़ बिटवीन वाले आ गए। ठीक है? अब यहाँ पर हम क्या कह रहे हैं? ऐसे कितने इंटीजर हैं जिनकी Characteristic फोर है। तो यहाँ पर ये जो स्टार्टिंग वाला था, ये वाला, इसमें भी तो Characteristic फोर ही थी। तो इसके लिए हमने क्या करा? प्लस वन कर दिया। ठीक है? तो इस बार ये वन और वन कैंसिल हो गया, इतना बच गया आपके पास। I hope समझ में आ गया ये। तो ठीक है, फिर इस पर बेस्ड एक एग्जांपल देख लिया और find number of integer which will have characteristic eleven यानी कि अल्फ़ा का काम कर रहा है इलेवन एंड बेस सेवन यानी बीटा का काम कर रहा है सेवन तो उठा के फॉर्मूले में रख दो।
Beta to the power alpha plus one यानी seven to the power eleven plus one यानी seven to the power twelve minus seven to the power eleven, ये तो कैंसिल ही हो जाएगा, है ना। बस बाकी सॉल्व कर लिया, इतना आ गया seven to the power eleven into seven minus one that is six. So this is your answer. तो इतने नंबर हो सकते हैं जिनकी Characteristic 11 होगी विद बेस 7। सो इम्पॉर्टेंट है, याद रखा इस कॉन्सेप्ट को। आगे चलते हैं। Next note, if base of logarithm is 10, यानी कॉमन लॉगरिथम है, then two numbers having same digit in same order. So दो नंबर, ठीक, जिसमें सेम डिजिट्स होंगे इन सेम ऑर्डर होंगे, will have same mantissa, उनका सेम Mantissa होगा irrespective of location of decimal points. क्या है इसका मतलब? फॉर एग्जांपल जैसे हम यहाँ पे बात कर रहे हैं 125.738, ठीक, यहाँ पर डेसिमल पॉइंट लगा है, डेसिमल लगा है 125 के बाद। यहाँ पर एक हमने नंबर ले लिया this point zero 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 one two five seven three eight, तो नंबर तो यही है, लेकिन इस बार क्या है, डेसिमल की पोजीशन अलग है। यहाँ पे डेसिमल लगा था 125 के बाद, यहाँ पर यहाँ लगा हुआ है, ठीक है। तो इन दोनों ही केस में अगर हम इनका लॉग लेते हैं तो Mantissa पार्ट सेम आएगा, कहने का ये मतलब है। कैसे आएगा देखते हैं। चलो हमने इसका लॉग लिया, तो यहाँ पर जो भी इसका लॉग आएगा, मतलब वो तो ऐसे ही लिखा जाएगा ना, Characteristic प्लस Mantissa, ठीक है। अब इधर आ जाओ, पहले हमने इसको क्या किया कि ये पॉइंट यहाँ पर लेकर आए 125 के बाद, तो कितने डेसिमल हमने शिफ्ट किए, डेसिमल पॉइंट्स 4 तो 0 है आपके पास, 4 5 6 7, 7 प्लेसेस शिफ्ट की, यानी ऐसा लिखा जाएगा 10 to the power minus seven, right की तरफ शिफ्ट किया है ना, सो 10 टू the power minus seven, ठीक है। फिर आप यहाँ पर लॉग लोगे, जब आप लॉग लोगे तो लॉग की प्रॉपर्टी लग जाएगी, इनटू में है ये प्लस में हो जाएगा, प्लस फिर ये माइनस सेवन आगे आ जाएगा, लॉग टेन टेन आपका वन हो जाएगा, तो यहाँ तो बचा minus seven which is an integer, ये तो एक इंटीजर ही आएगा, यानी Characteristic में जाके जुड़ेगा। और फिर से ये यहाँ पर जो आंसर आएगा that will be like Characteristic plus Mantissa, ठीक है। तो Characteristic चेंज होगा, यहाँ पे तो जो Characteristic आया था यहाँ पर माइनस सेवन आने की वजह से Characteristic में चेंज आ जाएगा, that is Characteristic will be C minus seven here, और Mantissa पार्ट अभी भी सेम ही रहेगा, जो पहले था सेम अभी भी वही है। ये वैलिड तभी है बेटा जब बेस आपकी 10 हो, अदरवाइज नहीं है। Is it clear? I hope ये समझ में आ गया।
Now next is number of digits in an integer. आपको मान लो कोई इंटीजर दे दिया जाए और फिर आपसे पूछा जाए कि नंबर ऑफ डिजिट्स बताओ कितने हैं, ठीक। तो ऑब्वियस है कि ऐसा इंटीजर दिया जाएगा जिसमें आप बाय ऑब्जर्वेशन नहीं बता सकते कि उसमें कितने डिजिट्स आएंगे। लाइक like अगर मैंने बोल दिया टू की power one zero five into three to the power eighty one, ठीक, into five to the power seven, तो पहले तो आप इसको कैलकुलेट करोगे, बहुत बड़ा नंबर बनेगा ये, है ना, और फिर उसमें आप डिजिट्स काउंट करोगे। ऑब्वियसली कोई प्रोसीजर होगा, है ना, लॉगरिथम यूज़ करके इसको हम सॉल्व करेंगे, ऐसे हम कैलकुलेट नहीं करेंगे। तो देखते हैं, उसके लिए पहले थोड़ा सा बेस तैयार कर लेते हैं। अच्छा, log one to the base ten, answer is what, zero, ठीक है। फिर लॉग टेन टेन, ये वन होगा, ठीक। तो यानी कि कोई भी नंबर है जो वन से टेन के बीच का होगा और उसका हमने लॉग लिया तो उसका आंसर क्या आएगा, जीरो पॉइंट समथिंग समथिंग, ठीक है। लाइक अगर मैं लॉग थ्री की बात कर रहा हूँ, log three to the base ten, of course zero point something something हो जाएगा, ठीक। लॉग एट, लॉग सेवन, सारा कुछ अप टू टेन तक, नाइन तक, है ना। वन से टेन के जितने भी, वन से टेन के बीच में जितने भी नंबर है उन सभी का जो लॉग होगा that will be zero point something something. सभी में मतलब Characteristic क्या रहेगा, जीरो। Got it. फिर आगे आ जाओ, log hundred to the base ten, hundred को लिख सकते हैं टेन स्क्वायर, फिर स्क्वायर आगे आ जाएगा, टू आगे आ जाएगा, तो यहाँ पर आ गया टू। फिर लॉग थाउजेंड निकाला, थाउजेंड का मतलब है टेन क्यूब, इसको हमने लिखा टेन क्यूब, फिर क्यूब आगे चला गया, तो यहाँ से आ जाएगा आंसर थ्री। तो अगर आपने टेन से हंड्रेड के बीच में कोई भी नंबर लिया, फिर उसका लॉग निकाला विद बेस टेन, तो वो आएगा आपका वन पॉइंट समथिंग समथिंग, ठीक है। यानी कि उनमें Characteristic क्या रहेगा, हमेशा ही वन। अगर आपने हंड्रेड से थाउजेंड के बीच का कोई नंबर लिया, यानी कि थ्री डिजिट नंबर, ठीक, तो वो हमेशा आउटपुट कैसा रहेगा, टू पॉइंट समथिंग समथिंग, यानी कि Characteristic हमेशा क्या रहेगा, टू। Got it. यानी कि मान लो कुछ ऐसा आ गया, यहाँ पर Characteristic जीरो है, तो नंबर ऑफ डिजिट्स कितने हैं, कितने डिजिट का नंबर है वो, एक से दस के बीच का, यानी कि वन डिजिट नंबर है, है ना, वन डिजिट नंबर। अगर Characteristic वन है तो वो नंबर कैसा है, टेन से हंड्रेड के बीच का, यानी कि टू डिजिट नंबर है।
अगर Characteristic 2 है तो वो 100 से 1000 के बीच का नंबर है, यानी कि 3 डिजिट नंबर है। समझ में आ रहा है? तो क्या बोला जा रहा है यहाँ पर, if a natural number has characteristic alpha and base 10 then it will has alpha plus 1 digit. तो अल्फ़ा प्लस 1 डिजिट्स उसमें हो जाएंगे। यानी कि आपको कोई भी नंबर दिया जाए, बहुत बड़ा सा नंबर दे दिया जाए, जैसे अभी मैंने लिखा था, कुछ भी लिख लो यहाँ पर, लेट्स से 1053 की पावर, आ, 75 into five to the power 95, है ना। तो इसको आप सॉल्व करोगे यूजिंग लॉग प्रॉपर्टी वगैरह लगाओगे और यहाँ से Characteristic निकाल लो। Characteristic मान लो कुछ अल्फ़ा आ गई, तो कितने नंबर ऑफ डिजिट्स हो जाएंगे उसमें, अल्फ़ा प्लस 1। तो ये हमारा कॉन्सेप्ट रहेगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर, यहाँ पर आपको वैल्यू दी जा रही है log 2 to the base 10 is 0.3010, log 3 0.477। Then we have to find the number of digits in 25 to the power 20 into 18 to the power 50, ठीक है। एक तो तरीका ये है कि कैलकुलेट कर लो, ऑब्वियसली मजाक बात नहीं है, है ना, काफ़ी बड़ा नंबर आएगा। दूसरा तरीका ये है लॉग यूज़ करो, प्रॉपर्टीज़ वगैरह लगाओ। तो यहाँ पर 25 को लिख सकते हैं five into two, five sorry five square, है ना, लिख सकते हैं। 5 स्क्वायर मतलब 5 की पावर 40 हो गया। यहाँ पर 18 को, 18 को लिख सकते हैं, आ, six into nine into two लिखा है, तो 2 की पावर 50 और 9 की पावर 50 मतलब 3 स्क्वायर, है ना, की पावर 50, यानी कि 3 की पावर 100, इतना आ गया। Got it. अब हमने क्या किया, लॉग लिया, तो लॉग लोगे यहाँ पर प्रॉपर्टी लग जाएगी, सारा कुछ प्लस में हो जाएगा, ये पावर आगे आ जाएंगी आपकी, है ना। यहाँ पर तो आपका बचेगा 40, 40 आगे आ गया, एंड लॉग 10 10 कितना हो गया 1, यहाँ पर 10 आगे आ जाएगा, लॉग 2 10, लॉग 2 की वैल्यू दी हुई है, यहाँ पर 100 आगे आ जाएगा, लॉग 3 की वैल्यू दी हुई है आपको क्वेश्चन में, ठीक है। तो वैल्यूज़ रखी लॉग 2 एंड लॉग 3 की, सॉल्व किया, ये आ जाएगा आपका 10 इंटू इतना करके 3.010, ये आ जाएगा आपका 47.71। ऐड कर लो, कितना आ गया, this is 90.720। तो Characteristic कितनी है यहाँ पर आपकी 90, यानी अल्फ़ा का काम कौन कर रहा है, 90। नंबर ऑफ डिजिट्स कितनी हो जाएगी, अल्फ़ा प्लस 1। सो 91 नाइन्टी वन डिजिट्स हो जाएंगे, ठीक है। तो देख लो कितना बड़ा नंबर लिखा जाएगा, गॉट it. तो इस तरह से आप बता सकते हो कितने डिजिट्स हो जाएंगे। I hope समझ में आ गया, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। अब आप इधर देखो, लॉग ज़ीरो पॉइंट वन, ठीक, वन से छोटे नंबर लिए, ज़ीरो पॉइंट वन, इसको तो आप ऐसे लिखोगे ना, ज़ीरो पॉइंट वन को one by ten, got it. फिर टेन को लिख लिया आपने लॉग टेन की power minus one base ten, फिर ये माइनस वन आगे आ जाएगा और लॉग टेन टेन आपका वन हो जाएगा। So this is equals to minus one, ठीक है, तो ये माइनस वन हो गया। फिर log zero point zero one, इसको वन बाई हंड्रेड लिखा, यानी कि हंड्रेड की power minus two, minus two आगे आ गया, इतना हो जाएगा, ठीक है। फिर इधर आ जाओ, point zero zero one that is one over thousand, that is ten की power minus three, minus three आगे आ जाएगा, तो इतना बचेगा, ठीक है। तो यानी कि अगर आप कोई भी नंबर लेते हो पॉइंट ज़ीरो वन से पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन के बीच में, तो वो नंबर वहाँ पर Characteristic कितनी आ रही है, माइनस टू से थ्री के बीच में, यानी ऐसा लिखा जाएगा minus two, minus two point something, minus two point something, ठीक है। फिर माइनस, यानी कि यहाँ पर तो क्या है आपका जो फ्रैक्शनल पार्ट है वो भी आपका नेगेटिव है। फिर आप क्या करोगे यहाँ पर माइनस टू प्लस ये जो भी आपका ज़ीरो पॉइंट समथिंग समथिंग, जैसे अभी हमने किया था ना, इसका मतलब तो ये है कि माइनस ये भी आपका नेगेटिव है। फिर हमने माइनस वन किया प्लस वन किया, so minus one minus three minus two, ये तो हो गया आपका minus three, and minus zero point something and plus one, फिर यहाँ पर आपका जो Mantissa है वो पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। I hope it is clear. So यहाँ पर Characteristic बन गया आपका माइनस थ्री। I hope समझ में आ रहा है। तो जो भी आपका नंबर है पॉइंट ज़ीरो वन से लेकर पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन से वन तक, उसमें Characteristic रहेगी minus three. Point zero zero one से लेकर पॉइंट ज़ीरो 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 वन, ठीक, तो यहाँ पर Characteristic रहेगी आपकी यहाँ, यहाँ पर कितनी रहेगी, माइनस, ये कुछ ऐसा नंबर होगा आपका माइनस थ्री पॉइंट समथिंग, है ना, माइनस थ्री पॉइंट समथिंग। फिर आप एडजस्टमेंट करोगे, माइनस वन प्लस वन करोगे, करेक्ट Mantissa, Mantissa पार्ट को पॉजिटिव बनाने के लिए माइनस वन प्लस वन करोगे, है ना, तो माइनस वन माइनस थ्री के साथ जाके जुड़ जाएगा। सो Characteristic आपकी बन जाएगी कितनी, माइनस फोर, ठीक। तो इसके बीच के नंबर कैसे होंगे, उनमें Characteristic कितनी हो जाएगी, माइनस फोर, ठीक है। यहाँ पर माइनस फोर, यहाँ पर Characteristic हुई आपकी माइनस थ्री, यहाँ पर ये कैसे नंबर लिखे जाएँगे आपके, इधर minus, minus one point something type, यहाँ के इनके बीच के नंबर, यानी कि यहाँ पर Characteristic कितनी हो जाएगी, माइनस टू। तो क्या चीज़ समझ में आ रही है, यहाँ पर क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं हम, if a positive fraction has, positive fraction है ये सारे, है ना, इनमें Characteristic मान लिया कि माइनस अल्फा है, बेस टेन है, जैसे यहाँ पे Characteristic सारी नेगेटिव में आ रही है ना, then number of zeros between decimal point and first significant digit will be alpha minus one. जैसे कि यहाँ पर हमने Characteristic निकाली माइनस फोर, माइनस फोर, ठीक है। अब यहाँ पर decimal point and first significant digit, first significant digit क्या है यहाँ पर वन, डेसिमल पॉइंट लगा यहाँ, इसके बीच में कितने जीरो हैं, तीन जीरो है ना, तो ये कैसे आया, यहाँ पर अल्फ़ा का काम कर रहा है आपका फोर, तो हमने बोला अल्फ़ा माइनस वन इतने नंबर ऑफ जीरोज़ हो जाएँगे, नंबर ऑफ जीरोज़, ठीक है, तो वही लिखा है। तो ये हमने फॉर्मूला बना लिया। Characteristic की हेल्प से नंबर ऑफ जीरोस बता सकते हैं। अगर Characteristic माइनस अल्फ़ा है सो अल्फ़ा माइनस वन इतने जीरोस हो जाएँगे between decimal point and first significant digit. Got it? Now example देख लेते हैं। If we have log x to the base 10 is minus eight point three two, minus eight point three two से मतलब क्या है, यहाँ पर Mantissa पार्ट भी नेगेटिव है, तो Mantissa पार्ट तो हमेशा ही पॉजिटिव होता है। पॉजिटिव बनाने के लिए हमने क्या किया, माइनस वन प्लस वन किया, then minus eight minus one तो हो गया आपका minus nine and minus zero point three two plus one, one में से घटा दिया, ये हो जाएगा आपका पॉइंट सिक्स एट। तो यहाँ पर माइनस अल्फ़ा है ना, अल्फ़ा कितना है यहाँ पर नाइन, तो नाइन में से वन माइनस कर दो, we get eight, इतने नंबर ऑफ जीरोस हो जाएँगे, ठीक है, between decimal point and first significant digit, तो एट जीरोस हो जाएँगे।
Next example, x equals to twelve to the power minus twenty five, three to the power minus seven. अच्छा, आपको लॉग टू लॉग थ्री की यहाँ पर वैल्यू दे दी गई है, ठीक है, पॉइंट थ्री जीरो पूरा तो वन जीरो और लगा सकते हो, एंड लॉग थ्री की वैल्यू दे दी है आपको पॉइंट फोर एट। तो we have to tell zeros between decimal point and first significant digit. फिर वही करेंगे कि इसको सॉल्व करो, Characteristic निकाल लो, ठीक है। हमने लॉग लिया, ट्वेल्व को प्राइम फैक्टराइज किया, four into three that is two square into three, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा भैया, टू की पावर माइनस फिफ्टी, थ्री की पावर कितना हो जाएगा, थ्री की power minus twenty five plus minus seven minus thirty two, है ना। उसके बाद प्रॉपर्टी लग गई लॉग की, माइनस फिफ्टी आगे आ जाएगा, ये हो जाएगा आपका लॉग टू, फिर बीच में प्लस लगता है लेकिन माइनस थर्टी टू है तो माइनस थर्टी टू आगे आ गया लॉग थ्री। तो log two and log three की वैल्यू रख दो, क्वेश्चन में दी है आपको point three zero point four eight, जो क्वेश्चन में वैल्यू दी है वही यूज़ करनी है, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका माइनस फिफ्टीन, मल्टीप्लाई करके देखो thirty two into point four eight, ये आ जाएगा आपका fifteen point three six. Solve करो कितना आ रहा है, minus thirty point three six इतना आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर तो Mantissa पार्ट भी नेगेटिव है, ये ऐसे तो लिखा जाएगा। पॉजिटिव बनाने के लिए Mantissa पार्ट को पॉजिटिव बनाने के लिए माइनस वन प्लस वन किया, तो minus thirty minus one we get minus thirty one, and minus point three six plus one कर लो, कितना आ गया पॉइंट सिक्स फोर। तो अल्फ़ा क्या है यहाँ पर थर्टी वन, थर्टी वन, तो थर्टी वन माइनस वन कितने हो गए, ये हमारा रिक्वायर्ड आंसर हो गया। Number of zeros between decimal point and first significant digit is thirty, इतने जीरोस आ जाएंगे। समझ में आ गया भाई, इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना इसको।